Hello friends, welcome to Kirat Brar. कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो चलते हैं आज की वीडियो की ओर। आज की वीडियो में हम सेमी ऑटोमेटिक मशीन की अनबॉक्सिंग करेंगे। यह मशीन गोदरेज कंपनी की है और यह मशीन और कंपनी दोनों ही बहुत अच्छी हैं। इसकी प्राइस सतारह हज़ार पाँच सौ रुपये है और यह सितंबर 2020 को मैन्युफैक्चर हुई थी। जी हाँ, ये मशीन इसी वर्ष पिछले महीने में ही लॉन्च हुई थी। अगर आप ये मशीन ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हो तो ऑनलाइन भी मिल जाएगी। अगर आप ये मशीन वैसे शॉप पर जाकर ख़रीदना चाहते हो तो शॉप पर भी मिल जाएगी। ख़रीदने के बाद अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नज़र आती है तो आप इस पर दिए गए कस्टमर केयर के नंबर पर कॉल कर सकते हैं। तो देखिए, ये मशीन फाइव स्टार भी है और यह मेड इन इंडिया है। चलिए अब हम इस पर से कवर उतारते हैं। पहले इस पर लगी यह रस्सी उतारते हैं और इसके बाद इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। तो चलिए अब हम इस पर से ये जो गत्ते का कवर है इसे हटाते हैं। वाओ, हमारी मशीन हमारे सामने आ गई। अब हमारा इंतज़ार ख़त्म हुआ। तो देखिए, ये मशीन दिखने में ही कितनी अच्छी लग रही है। मुझे तो इसका कलर भी बहुत पसंद आया, वाइट और ब्लैक। I hope आपको भी यह कलर बहुत ही अच्छा लगा होगा।
ये मशीन देखने में ही इतनी अच्छी लग रही है तो सोचिए यह कपड़े कितने अच्छे धोती होगी।
तो अब मैं आपको इसके चारों ओर दिखा देती हूँ। तो देखिए, इसके पीछे वायर लगा हुआ है और पानी वाला पाइप लगा हुआ है। अब हम इसके फ्रंट की ओर आते हैं। तो अब हम इसे ओपन करके देखते हैं कि इसके बीच में क्या-क्या सामान है। इसमें मशीन के कुछ पार्ट्स दिए गए हैं जो हर किसी मशीन के साथ मिलते हैं। ये एक पानी वाली पाइप है और दूसरा सेफ्टी कवर है जिसे हम कपड़े सुखाने के टाइम यूज़ करते हैं। और ये एक जाली लगी हुई है जिसे हमें कपड़े धोने के बाद साफ़ करना होता है। देखिए, इसे इस तरह से ऊपर से दबाकर बाहर की ओर खींच लेना है।
इसे बाहर निकालकर अच्छी तरह से साफ कर कर उसी तरह उसी जगह फिर से फिट कर देना है। देखिए यहाँ पर इसकी पिक भी दी गई है कि इसे किस तरह से मैनेज करना है। अब हम इसके कवर की ओर आते हैं तो देखिए इसका कवर अपने आप ही बंद हो जाता है। यह ऑटोमेटिक कवर है, इसे हाथ से बंद नहीं करना पड़ता और ये मशीन के साथ ही अटैच है, जिससे कि इससे टूटने का ना ही तो डर रहता है और ना ही इसे अलग से लगाना या हटाना पड़ता है। देखिए इसके कवर में से ही अंदर का जो हिस्सा है वो अच्छे से नज़र आ रहा है। अब हम आपको इसके कंट्रोल बटन दिखाते हैं। ये यहाँ पर कंट्रोल बटन दिए गए हैं। अब हम इसका कवर उठाते हैं। देखिए ये तीन बटन है। जो सबसे पहला बटन है वो कपड़े धुलने का टाइम सेट करता है और जो दूसरा बटन है उससे पानी का निकास होता है और जो तीसरा बटन है उससे सोकिंग का टाइम लगता है, मतलब कपड़े कितने टाइम तक सुखाने हैं। अब इसके सोकिंग पार्ट्स की बात कर लेते हैं। देखिए इस पर कपड़े सुखाने का तरीका भी बताया गया है कि जैसे कपड़े सुखाते समय इसमें हाथ ना डालें और यहाँ पर पानी का निकास हो रहा है वह जगह मशीन की जगह से नीचे हो, मतलब जहाँ पर मशीन रखी हो वह जगह थोड़ी सी ऊँची हो। और यह जब मशीन सुखाते समय वाइब्रेट करने लगे तब उसे बंद कर देना चाहिए या उसे बंद कर कर चला लेना चाहिए। अब इसके नीचे का कवर खोल कर दिखा देते हैं। देखिए इसका सोकिंग पार्ट्स भी काफ़ी बड़ा है। ध्यान रखें जब आप कपड़े सुखाते हैं तब सेफ्टी कवर ज़रूर ज़रूर लगाएँ और कपड़े सुखाने के बाद आप इसके सोकिंग टब को भी पानी से धो दीजिए। और अब हम इसका ढक्कन लगा देते हैं और अब इसका ऊपर का कवर भी लगा देते हैं। तो दोस्तों इसकी जो वॉश मोटर है उस पर फाइव ईयर की वारंटी दी गई है और इसके साथ ही साथ यह फाइव स्टार भी है जो हमने पहले भी बताया था। तो कैसी लगी आज की आपको जानकारी कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you for watching. Tata, bye bye.